जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस बार देवशयनी एकादशी पर बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बनने जा रहा है। इस दिन रवि योग बन रहा है, शुक्ल योग बन रहा है और बुधादित्य योग बन रहा है, जिसके कारण आठ भाग्यशाली राशियों को बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। दोस्तों, देवशयनी एकादशी का सबसे अधिक महत्व माना जाता है क्योंकि इस दिन से श्रीहरि विष्णु चार मास तक शयन करते हैं, जिसे चतुर्मास भी कहा जाता है, और इस दिन किया गया कोई भी उपाय निष्फल नहीं जाता। अगर आपके किसी भी कार्य में आपको रुकावट आ रही है, यानी आपकी नौकरी में, व्यापार में अगर आपको तरक्की नहीं मिल पा रही है, या फिर आपको संतान प्राप्ति में रुकावट आ रही है, पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो इस दिन अगर आप उपाय करते हैं तो निश्चित ही आपको सफलता मिलती है। आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देवशयनी एकादशी पर किए जाने वाले उपाय आपको बता रहे हैं, जिसके करने से निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि इस दिन बहुत ही दुर्लभ तीन सर्वार्थसिद्ध योग बनने जा रहे हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, देवशयनी एकादशी के दिन ब्रह्म मुहूर्त में जगना चाहिए। सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके श्रीहरि भगवान का पूजन करना चाहिए। अगर आपके घर में लट्टू गोपाल जी हैं तो उन्हें स्नान कराएं, उन्हें पीले वस्त्र पहनाएं, पीला चंदन लगाएं, उनको पीले फूल अर्पित करें, उनके आगे धूप दीप जलाकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। साथ ही देखिए, इस दिन क्या उपाय करना चाहिए उसकी भी हम जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, अगर आपकी कोई भी मनोकामना है, आपको संतान की या पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो इस दिन आपको देखिए एक पीपल का पत्ता लेना है, उसके ऊपर आपको लाल चंदन से या लाल रोली से अपनी जो भी मनोकामना है वो लिखनी है और श्री हरि भगवान को अर्पित कर देना है। और अर्पित करने के बाद आपको एकादशी के दिन ही सायंकाल तक आप किसी भी बहते हुए पानी में अगर विसर्जित कर देते हैं तो यकीन मानिए आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, अगर आपको बहता हुआ पानी नहीं मिल पा रहा है तो आप शिवलिंग पर भी पीपल के पत्ते को चढ़ाकर आ सकते हैं। दूसरा उपाय है दोस्तों, अगर आपके किसी भी कार्य में आपको बाधा आ रही है, आपके व्यापार में, नौकरी में या किसी भी तरह का अगर आप कार्य करते हैं उसमें आपको तरक्की नहीं मिल पा रही, आपको प्रॉफिट नहीं हो पा रहा, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, एकादशी के दिन आपको एक मिट्टी की हांडी लेनी है, यानी मिट्टी का पात्र लेना है, उसमें आपको शहद भरना है अपनी इच्छा अनुसार, और उस पात्र को आपको किसी भी सुनसान जगह पर दबा कर आ जाना है। या तो आप किसी सुनसान जगह पर दबा दें या फिर किसी भी मंदिर में रख कर आ जाएं। आप शिवालय के पास, पीपल के वृक्ष के पास, कहीं पर भी रख कर आ सकते हैं। हो सके तो आप सुनसान जगह पर मिट्टी में दबा दें, तो देखना आपके कार्य में आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी।
दोस्तों, देवशयनी एकादशी पर मात्र ये दो उपाय करने से आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। साथ ही दोस्तों, अगर आप पुत्र की इच्छा रखते हैं, संतान की इच्छा रखते हैं, तो इस दिन श्रीहरि भगवान को देखिए आपको एक मोर पंख अवश्य अर्पित करना है। साथ ही देखिए इस दिन से श्रीहरि भगवान चार महीने के लिए शयन करते हैं, तो इस दिन आप अगर लट्टू गोपाल जी के लिए, चाहे आपके घर में है या फिर मंदिर में, अगर आप मतलब पलंग जो भगवान जी को मतलब शयन कराते हैं, उनका जो बिस्तरा होता है, तकिया होता है या फिर चादरा, अगर आप किसी भी मंदिर में दान करते हैं तो यकीन मानिए आपकी जो मनोकामना है वो अति शीघ्र पूरी होती है। इसके साथ ही दोस्तों, श्रीहरि भगवान का इस दिन विधि विधान से पूजन करना चाहिए, उनको भोग भी अवश्य लगाना चाहिए। इस दिन आप मतलब मखाने की खीर बना सकते हैं, व्रत की कोई भी खीर बना लें, उसमें तुलसी दल डालकर श्रीहरि भगवान को भोग लगाएं और साथ ही केले का भी भोग अवश्य लगाएं और स्वयं भी अवश्य ग्रहण करें। देखना आपकी जो मनोकामना है बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, देवशयनी एकादशी पर बहुत ही सर्वार्थसिद्धि योग बना हुआ है, तो आप अपनी इच्छा अनुसार इनमें से कोई भी उपाय करें, यकीन मानिए आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। साथ ही दोस्तों, इस दिन ग्रहों का गोचर बहुत ही दुर्लभ योग बना रहा है इन आठ भाग्यशाली राशियों के लिए। इन आठ भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है मेष, वृष, मिथुन, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर और मीन। ये भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। इस दिन उपाय अवश्य करें, निश्चित ही आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।